अध्याय दो सोहे दोश लगाने वाले, तू कोई क्यों नहो, तू निरुत्तर है, क्योंकि जिस बात में तू दूसरे पर दोश लगाता है, उसी बात में अपने आपको भी दोशी ठहराता है, इसलिए कि तू जो दोश लगाता है, आप ही वही काम करता है. हम जानते हैं कि ऐसे ऐसे काम करने वालों पर परमेश्वर की ओर से ठीक ठीक दंड की आक्या होती है हे मनुष्य तु जो ऐसे ऐसे काम करने वालों पर दोश लगाता है और आप वे ही काम करता है क्या ये समझता है कि तू परमेश्वर की दंड की आग्या से बच जाएगा क्या तू उसकी क्रिपा और सहन शीलता और धीरज रूपी धन को तुछ जानता है क्या ये नहीं समझता कि परमेश्वर की क्रिपा तुझे मन फिराव को सिखाती है पर तू अपनी कठोरता और हठीले मन के अनुसार उसके क्रोध के दिन के लिए जिसमें परमेश्वर का सच्चा नयाय प्रगठ होगा अपने निमित क्रोध कमा रहा है वो हर एक को उसके कामों के अनुसार बतला देगा जो सुकर्म में स्थिर रहकर महिमा और आदर और अमर्ता की खोच में है उन्हें वो अनन्त जीवन देगा पर जो विवादी हैं और सत्य को नहीं मानते वर अन अधर्म को मानते हैं उन पर क्रोध और कोप पड़ेगा हर एक मनुष्य के प्राण पर जो बुरा करता है कलेश और संका ठायका पहले यहूदी पर फिर यूनानी पर पर महिमा और आधर और कल्यान हर एक को मिलेका जो भला करता है preciso क्योंकि परमेश्वर किसी का पक्ष नहीं करता इसलिए कि जिन्होंने बिना व्यवस्था पाए पाप किया वे बिना व्यवस्था के नाश भी होंगे और जिन्होंने व्यवस्था पाकर पाप किया उनका दंड व्यवस्था के अनुसार होगा क्योंकि परमेश्वर के यहां व्यवस्था के सुनने वाले धर्मी नहीं, पर व्यवस्था पर चलने वाले धर्मी ठहराए जाएंगे, फिर जब अन्य जाती लोग जिनके पास व्यवस्था नहीं, स्वभाव ही से व्यवस्था की बातों पर चलते हैं, तो व्यवस्था उनके पास ना होने पर भी, वे अपने अपने हिर्दाओं में लिखी हुई दिखाते हैं और उनके विवेक की कवाही देते हैं और अपने पर भरोसा रखता है कि मैं अंधों का अगुआ और अंधकार में पड़े हुएं को जियोती और बुद्धिहीनों का सिखाने वाला और बालकों का उपतेशक हुँ और ग्यान और सत्य का नमुना जो व्यवस्था में है मुझे मिला है सो क्या तू जो औरों को सिखाता है अपने आपको नहीं सिखाता है क्या तू जो चोरी ना करने का उदेश देता है आप ही चोरी करता है। तू जो कहता है व्यभिचार ना करना क्या आप ही व्यभिचार करता है। तू जो मूरतों से घ्रणा करता है क्या आप ही मंदिरों को लूटता है। तू जो व्यवस्था के विशे में खबंड करता है। क्या व्यवस्थाना मानकर परमेश्वर का अनाधर करता है क्योंकि तुम्हारे कारण अन्य जातियों में परमेश्वर के नाम की निंदा की जाती है जैसा लिखा भी है यदि तू व्यवस्था पर चले तो खतने से लाब तो है परन्तु यदि तू व्यवस्था को ना माने तो तेरा खतना बिन खतना की दशा ठहरा सो यदि खतना रहित मनुष्य व्यवस्था की विधियों को माना करे तो क्या उसकी बिना खतना की दशा खतने के बराबर ना की नी जाएगी और जो मनुष्य जाती के कारण बिन खत्ना रहा, यदि वो व्यवस्था को पूरा करे, तो क्या तुझे जो लेक पाने और खत्ना किये जाने पर भी व्यवस्था को माना नहीं करता है, दोशी ना ठेराएगा, क्योंकि वो यहूदी नहीं, जो प्रगट में यहूदी है, और ना वो खत्ना है, जो प्रगट में है, और देह में है, यहूदी वही है, जो मन में है, और खत्ना वही है, जो हिर्दय का और आत्मा में है, ना कि लेक का, ऐसे की प्रशंसा मनुष्यू की ओर से नहीं, होती है